जय हिंद। देखिए, पंद्रहवें राष्ट्रपति का चुनाव हो गया और उड़ीसा की आदिवासी समाज से आने वाली द्रौपदी मुर्मू जी हमारी पंद्रहवीं राष्ट्रपति बन गई हैं और इनका शपथ ग्रहण भी हो गया, सारी फॉर्मेलिटीज हो गई। हम लोग ये समझते हैं कि आखिर राष्ट्रपति का चुनाव कैसे होता है, इलेक्टोरल कॉलेज में कौन कौन वोट देता है, राष्ट्रपति उम्मीदवार बनने के लिए सबसे टफ योग्यता क्या होती है और एकल संक्रमणीय अनुपातिक पद्धति क्या होता है, इलेक्टोरल कॉलेज, ये सब के बारे में समझते हैं। देखिए, हमारा देश जब बन रहा था, संविधान बन रही थी, तो भारत को रिपब्लिक न रख के ना ही गणराज्य रखा गया, दोनों कॉमन रखा गया। देखिए, रिपब्लिक किसे कहते हैं? हिंदी में इसे हम लोग गणराज्य कहते हैं। गणराज्य उसे कहा जाता है जहां राष्ट्राध्यक्ष का चुनाव होता है। देखिए, राष्ट्रपति हमारे देश के प्रमुख है, शासन के प्रमुख नहीं है। तो जहां कहीं पे राष्ट्राध्यक्ष का चुनाव होता है उसे हम लोग कहते हैं राष्ट्र गणराज्य कहेंगे। तो हमारा देश जो है, हमारे राष्ट्राध्यक्ष राष्ट्रपति हैं और उनका चुनाव भी होता है, तो उस हिसाब से हम रिपब्लिक भी आ जाते हैं, गणराज्य आते हैं। लेकिन डेमोक्रेसी किसे कहते हैं? तो डेमोक्रेसी जो होता है जिसमें शासनाध्यक्ष का चुनाव होता है। शासनाध्यक्ष हमारे यहाँ प्रधानमंत्री है, तो हमारे यहाँ शासनाध्यक्ष का भी चुनाव होता है और हमारे यहाँ राष्ट्राध्यक्ष का भी चुनाव होता है। तो इस इस हिसाब से हम लोग हो गए डेमोक्रेटिक रिपब्लिक, मतलब हमारे यहाँ डेमोक्रेसी भी है और रिपब्लिक भी है, यानी लोकतंत्रात्मक गणराज्य है। गणराज्य इसलिए क्योंकि राष्ट्राध्यक्ष के रूप में बैठे राष्ट्रपति का चुनाव हो रहा है, और लोकतंत्र इसलिए क्योंकि शासनाध्यक्ष के रूप में बैठे प्रधानमंत्री का चुनाव हो रहा है। तो हम लोग लोकतंत्रात्मक गणराज्य अर्थात डेमोक्रेटिक रिपब्लिक है। ये हमारी प्रस्तावना में भी मिलता है। हम भारत के लोग, देखिएगा, हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष एवं लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए, यानी हम लोकतंत्र और गणराज्य दोनों में डेमोक्रेटिक रिपब्लिक, यानी हमारे यहाँ राष्ट्रपति का चुनाव होगा। अब ये राष्ट्रपति का चुनाव में कौन उम्मीदवार खड़ा होगा इसका डिसाइड करना जरूरी है। तो संसद के तीन अंग होते हैं, लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति। राष्ट्रपति संसद का एक अंग है। तो कहेगा संसद के सदन कितने होते हैं? तो दो सदन, लोकसभा और राज्यसभा। लेकिन अंग कितने होते हैं? तो तीन अंग हो जाते हैं। तो उसी में एक अंग का चुनाव, सभी अंगों का चुनाव होता है, लोकसभा का चुनाव होता है, राज्यसभा का चुनाव होता है, तो राष्ट्रपति का भी चुनाव होता है। पांच सालों पर राष्ट्रपति का चुनाव होता है। राष्ट्रपति की उम्मीदवार जो कोई भी खड़ा हो सकता है, उसको कुछ शर्तों का पालन करना पड़ता है। वो भारत का नागरिक होना चाहिए, पैंतीस साल आयु होना चाहिए, इस शर्त को तो कोई इजिली पार कर सकता है। पागल नहीं होना चाहिए, दिवालिया भी नहीं होना चाहिए। दिवालिया उसे कहते हैं कि जो इतना कर्जा ले लिया है और अपने इनकम से ज्यादा कर्जा ले चुका है, चुका ही नहीं पा रहा है। जैसे विजय माल्या, नीरव मोदी, मेहुल चौकसी, ये लोग दिवालिया हो चुके हैं। ऐसे लोग राष्ट्रपति के चुनाव नहीं लड़ सकते, क्योंकि अगर ये जीत गए ना तो सबसे पहले अपना कर्जा उतारेंगे देश के पैसा से। तो दिवालिया नहीं होना चाहिए, लाभ के पद पर नहीं होना चाहिए। सरकारी नौकरी जो होता है ना वो लाभ का पद होता है। जैसे आप देखेंगे कोई राज्यपाल है वो लाभ का पद नहीं है, नेता लाभ का पद नहीं है, मंत्री लाभ का पद नहीं है। संविधान के हिसाब से ये जनता के सेवक है। सरकारी नौकरी में रहेंगे ना तो लाभ का पद हो जाएगा, तो लाभ के पद पर नहीं होना चाहिए। तो ये सब नॉर्मल योग्यताएं ये किसी के पास हो जाती है। सबसे टफ जो योग्यता होती है वो पांच प्रस्तावक, पचास प्रस्तावक होने चाहिए और पचास अनुमोदक होने चाहिए। प्रस्तावक और अनुमोदक मतलब होना चाहिए कि जो व्यक्ति खड़ा होना चाह रहा है कि हाँ हम राष्ट्रपति के चुनाव में लड़ना चाहते हैं, जैसे इस बार यशवंत सिन्हा जी थे और द्रौपदी मुर्मू जी थे, तो उनके लिए संसद के किसी भी सदन से, चाहे वो लोकसभा हो चाहे वो राज्यसभा हो, पचास ऐसे लोगों की जरूरत है जो इनका प्रस्ताव आगे ले जाएं कि हम चाहते हैं कि यह व्यक्ति चुनाव में खड़ा हो। डायरेक्ट वो नहीं जाना चाहेगा कि हम चाहते हैं चुनाव लड़े। पचास प्रस्तावक होना चाहिए। हो सकता है कि बीस ठो प्रस्तावक लोकसभा से, तीस ठो का जुगाड़ वो राज्यसभा से कर ले, या कुछ इसमें से कुछ उसमें से करके उसे टोटल पचास प्रस्तावक चाहिए। जब पचास प्रस्तावक हो जाएंगे तो उस पचासों के समर्थन में अलग से पचास अनुमोदक होना चाहिए कि हाँ यह व्यक्ति के साथ हम खड़े हैं, यह जिसे चाहता है कि नहीं ये भी व्यक्ति चुनाव लड़े, हम फेवर में हैं। तो यानी ओवरऑल आपका सौ सांसदों से अच्छा संबंध होना चाहिए, तब ना आपका पचास ठो प्रस्तावक आएगा और इसके अलावे अन्य पचास ठो अनुमोदक होंगे। वो आप कहीं से ला सकते हैं, चाहे वो लोकसभा से ला सकते हैं या राज्यसभा से ला सकते हैं। कोई जरूरी नहीं है कि पचासों यहीं से, हो सकता है आपका पचासों लोकसभा से प्रस्तावक हो जाए, पचासों राज्यसभा से अनुमोदक हो जाए। यानी नाम का प्रस्ताव दे पचास और उस नाम में सहमति यानी अनुमोदन दे पचास। ये इतना टफ हो जाता है कि यहीं पर एक कॉमन आदमी चुनाव नहीं लड़ पाता है, क्योंकि सौ सांसद आपके नाम का प्रस्ताव देंगे, इसका मतलब आप बहुत बड़े पॉलिटिशियन होने चाहिए। और दोनों लोग बहुत बड़े पॉलिटिशियन हैं भी, इनका मतलब ये जमीन से एकदम जुड़ी हुई आदिवासी समाज से राज्यपाल रही थी, और ये तो अटल बिहारी वाजपेयी के समय पर तो मंत्री भी रहते हैं यशवंत सिन्हा जी। तो दोनों लोग का नो डाउट बैकग्राउंड तो पॉलिटिकल ही रहा है। अब इनको वोट कौन कौन देगा यहाँ से ये डिसाइड करते हैं। इलेक्टोरल कॉलेज, हम लोग राष्ट्रपति के चुनाव में वोट नहीं डाल सकते क्योंकि राष्ट्रपति का चुनाव इनडायरेक्टली होता है, अप्रत्यक्ष रूप से, यानी हमारे द्वारा चुने गए लोग ही वोट डालते हैं। तो पहले हम ये समझ जाते हैं कि राज्यों से कौन कौन वोट डालेगा, फिर केंद्र में चलेंगे। देखिए, राज्य के लिए कानून बनाने की जिम्मेदारी विधानमंडल का होता है, और विधानमंडल जो होता है हर एक राज्य में होता है। विधानमंडल हमारे यहाँ उनतीस अट्ठाईस राज्य जो है अभी अट्ठाईस राज्य, तो देखिए अट्ठाईस राज्यों में विधानसभा है, तो विधानमंडल के दो भाग होते हैं, एक होता है विधानसभा, एक होता है विधान परिषद। तो दो अंग हो गए। जिस तरह से संसद के दो अंग लोकसभा राज्यसभा, उसी तरह राज्यों में हर राज्य में विधानसभा के दो अंग, एक विधानसभा एक विधान परिषद। लेकिन विधान परिषद हर एक राज्य में नहीं है, पहले सात राज्य में था, जम्मू कश्मीर तो टूट गया तो वहां का हटाई दी गया। टोटल छह राज्यों में ही अभी विधान परिषद है। छह राज्य, यूपी, बिहार, महाराष्ट्र, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना। तो वो छह राज्यों में विधान परिषद है, बाकी राज्यों में केवल और केवल विधानसभा होती है। तो राष्ट्रपति के चुनाव में कहा गया है कि विधान परिषद भाग नहीं लेगी, इसलिए कहा गया है कि विधान परिषद के लोग भाग नहीं लेंगे क्योंकि ये विधान परिषद हर एक राज्यों में नहीं है। जब विधान परिषद हर एक राज्य में बना दिया जाएगा, जैसे बंगाल में बना दिया जाएगा, पंजाब में, राजस्थान में, मतलब अट्ठाईसों राज्य में जिस दिन ये बना दिया जाएगा उस दिन ये इसको भी चुनाव में लड़ने का, राष्ट्रपति के चुनाव में वोट डालने का अधिकार दे दिया जाएगा। अब कौन डालता है विधानसभा में, विधानमंडल में? तो विधानमंडल में केवल विधानसभा के सदस्य वोट डालते हैं, विधानसभा के। अब हर अट्ठाईसों राज्यों में अलग अलग विधानसभा है, जैसे बिहार में 243 है, यूपी में 403 है, तो अलग अलग राज्यों में विधानसभा की जो सीटें हैं वो अलग अलग हैं। तो यहाँ पर राष्ट्रपति के चुनाव में वोट का वैल्यू नहीं, वोट नहीं बल्कि वोट का वैल्यू कितना है ये मायने रखता है। जैसे एक विधायक ने वोट एक दिया तो वो एक काउंट नहीं होगा, उसकी वैल्यू निकाली जाएगी और ये वैल्यू कई हजार में भी जा सकते हैं। जैसे आपको पता अट्ठाईसों राज्यों की विधानसभा चुनाव में वोट डालेगी, तो जो एमएलए होते हैं, विधानसभा में बैठने वाले को एमएलए कहते हैं और विधान परिषद में बैठने वाले को एमएलसी कहते हैं। तो एक एमएलए के वोट की जो वैल्यू होती है वो उस राज्य की जनसंख्या में भाग दे दिया जाता है, उस राज्य में टोटल कितने जन एमएलए की संख्या। जैसे बिहार की बात करेंगे तो 12 करोड़ जनसंख्या हो गई, अब बिहार में 243 विधायक यानी एमएलए हो गए, इनसे भाग देने के बाद फिर एक बटा एक हजार से कर देते हैं तो वैल्यू निकलती है। इस फॉर्मूला को अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि जिस राज्य की जनसंख्या ज्यादा है उस राज्य के एमएलए की वोट की वैल्यू ज्यादा रहेगी। जैसे उत्तर प्रदेश में यूपी की जनसंख्या सबसे ज्यादा 22 करोड़ है, तो यूपी की जनसंख्या में यूपी के जो एमएलए होंगे उनके वोट का वैल्यू सबसे ज्यादा होगा। सबसे ज्यादा होता है यूपी के, अब सॉल्व करना पड़ेगा, जैसे यहाँ 22 करोड़ जनसंख्या हो गई बटा 403 विधानसभा के हैं तो उनको भाग देंगे, फिर एक बटा एक हजार करेंगे तो ये वैल्यू जो निकलती है वो आती है आठ दो सौ आठ। यानी अगर यूपी का कोई एक विधायक एक वोट डालता है तो वोट काउंट होगा एक, लेकिन उसकी वैल्यू हो जाएगी 208। इस तरह से टोटल यूपी में 403 सीटें हैं, एक सीट की वैल्यू 208, तो 403 तीन सीट की वैल्यू अकेले तिरासी हजार आठ सौ चौबीस, यानी उत्तर प्रदेश से अकेले राष्ट्रपति को तिरासी हजार आठ सौ चौबीस वोट मिल जाता है, क्योंकि उत्तर प्रदेश की जनसंख्या ज्यादा है। उसी तरह अगर देखेंगे सबसे कम जनसंख्या सिक्किम में, तो सिक्किम की जनसंख्या बहुत कम है, तो सिक्किम की जनसंख्या बटा वहां के टोटल एमएलए की संख्या से भाग देंगे तो सिक्किम में एक एमएलए की वोट की वैल्यू बहुत ही कम होती है, लगभग सात, मतलब बस सात होती है, और टोटल बत्तीस सीट है, तो वहां सिक्किम पूरा स्टेट से महज 224 वोट मिल पाते हैं। तो देखिए यूपी इसलिए इलेक्शन के हिसाब से बहुत आगे है, मतलब फेमस है, उसकी वैल्यू बहुत ज्यादा है।
इस हिसाब से जैसे हम यहाँ दो यूपी का बताए, सिक्किम का बताए, हर एक राज्य का जब निकालेंगे तो अट्ठाईसों राज्य के टोटल जो विधायक हैं अट्ठाईसों राज्य में उसको मिलाएंगे तो चार हजार तैंतीस टोटल एमएलए आएंगे, चार हजार तैंतीस। जैसे बिहार में दो सौ तैंतालीस, यूपी में चार सौ तीन, ऐसे टोटल मिलाएंगे अट्ठाईसों राज्य की तो टोटल एमएलए आते हैं आठ चार हजार तैंतीस। और हर एमएलए की वोट अलग अलग होती है, जनसंख्या पे डिपेंड करती है। टोटल चार हजार तैंतीस को जोड़ेंगे तो वोट आता है पांच लाख तैंतालीस हजार दो सौ इकतीस। यानी हर अट्ठाईस राज्य का अगर एमएलए वोट दिया राष्ट्रपति को तो टोटल वोट गया कितना, चार हजार तैंतीस। लेकिन उन वोटों की जो वैल्यू होती है वो हो जाती है पांच लाख तैंतालीस हजार दो सौ इकतीस। ये हो गया एमएलए का वोट। अब बात करते हैं जो केंद्र में सांसद बैठे हैं सर, एमपी बैठे हैं, उनके वोट की वैल्यू देखते हैं। तो उनका वोट का वैल्यू निकालने से पहले आपको ये पता होना चाहिए, तभी निकल सकता है, इसलिए पहले हम इसको बताएं। एमपी के वोट कैसे निकालते हैं। देश के लिए जो कानून बनाता है वो होता है संसद। तो संसद में लोकसभा और राज्यसभा में निर्वाचित सदस्य ही वोट डालते हैं। निर्वाचित सदस्य देखिए पांच सौ तैंतालीस जो होते हैं वो ही निर्वाचित होते हैं लोकसभा में, टोटल के टोटल निर्वाचित नहीं होते हैं। दो एंग्लो इंडियन वोट नहीं डाल सकते हैं। एंग्लो इंडियन उन्हें बोला जाता है कि जब यहाँ पे अंग्रेज रहते थे, यानी यूरोप वाले जब हमारे यहाँ शासन करते थे, तो कुछ ब्रिटेन वालों का शासन था, फ्रांसीसियों का था, पुर्तगालियों का था, डचों का था, डेनमार्क वालों का था, स्वीडन वालों का था। तो वो लोग क्या करते थे, यहाँ की महिलाओं से शादी भी कर लेते थे और यहाँ से जो उनके बाल बच्चे होते थे वो एंग्लो इंडियन कहलाते थे, यानी अंग्रेज पिता और मतलब भारतीय माँ, तो एंग्लो इंडियन कहलाते थे। जब भारत गुलाम था तो हजारों की संख्या में यहाँ अंग्रेज रहते थे, तो उनकी यहाँ फैमिली भी होती थी। तो जब देश आज़ाद हुआ तो देश ने सोचा कि इनकी बात कौन सुनेगा, तो एंग्लो इंडियन के लिए दो सीटें कह दिया गया कि राष्ट्रपति अपने कोटा से उन्हें चुन के यहाँ पे भेज देगा। तो राष्ट्र दो एंग्लो इंडियन का चुनाव नहीं होता है, बल्कि राष्ट्रपति सेलेक्ट कर लेते हैं। इसलिए कहा जाता है कि जब राष्ट्रपति सेलेक्ट किया है तो ये राष्ट्रपति का ही फेवर करेगा, इसलिए इसको वोट ही मत डालने दो। तो लोकसभा से दो एंग्लो इंडियन वोट नहीं डालते हैं। लोकसभा में टोटल पांच सौ तैंतालीस ही लोग वोट डालते हैं और राज्यसभा में दो सौ तैंतीस, ढाई सौ का ढाई सौ वोट नहीं डालता है, दो सौ तैंतालीस तैंतीस ही राष्ट्रपति के चुनाव में वोट डालते हैं। बारह सदस्यों का राष्ट्रपति चुनते हैं। जैसे खेल से किसी को चुन लिए, फिल्म से चुन लिए, कला से चुन लिए, संस्कृति से चुन लिए। तो राष्ट्रपति अगर किसी को चुना है और उस व्यक्ति को वोट डालना रहे तो उसी राष्ट्रपति का फेवर करेगा, उसी से पूछ लेगा किसको वोट डाले, जनता ने तो उसे चुना नहीं है। तो लोग यहाँ का दिया गया जनता ने जिसे वोट दिया वही चुनेगा। तो संसद के दो सदन, लोकसभा और राज्यसभा। तो लोकसभा से टोटल पांच सौ तैंतालीस लोग वोट डालेंगे और राज्यसभा से दो सौ तैंतीस लोग डालेंगे। यानी टोटल संसद से बात करेंगे तो चार सात सौ छिहत्तर वोट होता है, और टोटल राज्यों की विधानसभा को मिलाएंगे तो चार हजार तीन सौ तैंतीस होता, चार हजार तैंतीस होता है। तो यानी इतने लोग वोट डालेंगे, इनकी वैल्यू निकाला जाए तो देखिए ध्यान से इसको समझिएगा, एक एमपी के वोट की जो वैल्यू होती है, एमपी के वोट की वैल्यू जो होती है, ये टोटल एमएलए की वैल्यू, टोटल एमएलए की वैल्यू कितनी आई है, पांच लाख तैंतालीस हजार दो सौ इकतीस। तो टोटल एमएलए की वैल्यू बटा टोटल एमपी, टोटल एमपी कितने हुए, सात सौ छिहत्तर, सात सौ छिहत्तर, यानी टोटल एमएलए पांच लाख तैंतालीस हजार दो सौ इकतीस बटे सात सौ छिहत्तर। जब इसको भाग देते हैं तो एक एमएलए की वोट सात सौ आती है, एक सॉरी एक एमपी की वोट सात सौ आती है। इसको जब भाग देते हैं तो अब देखिए एक एमपी की वोट सात सौ और टोटल राज्यसभा लोकसभा मिला के टोटल एमपी कितने वोट डालने जा रहे हैं, सात सौ छिहत्तर। तो सात सौ गुणे सात सौ छिहत्तर करेंगे तो ये भी आता है पांच लाख तैंतालीस हजार दो सौ। यानी टोटल एमपीओ की वोट की वैल्यू भी पांच लाख तैंतालीस हजार दो सौ और टोटल राज्यों के एमएलए को भी मिलाया जाएगा तो पांच लाख तैंतालीस हजार दो सौ इकतीस। यानी ये वाला थोड़ा इकतीस को वैल्यू ज्यादा आ रही है, वो तो वैल्यू है वजह। तो यानी आप समझ गए कि सांसदों की टोटल वैल्यू बराबर राज्य हर एक राज्यों के एमएलए के वैल्यू को मिला देंगे तो बराबर आ रहा है। तो यानी अकेले संसद भवन अट्ठाईसों राज्यों के विधानसभा से बराबर वैल्यू रखती है। तो देखिए यहाँ पे पांच लाख तैंतालीस हजार दो सौ और पांच लाख तैंतालीस हजार दो सौ इकतीस, तो इकतीस है तो वैल्यू में ज्यादा है थोड़ा सा, ये दोनों बराबर हो गए। यानी अगर राष्ट्रपति के वोट में टोटल कहा जाएगा कितने लोग चुनाव वोट डालते हैं तो विधानमंडल से अट्ठाईसों राज्य का मिला के चार हजार तैंतीस और संसद में सात सौ छिहत्तर, दोनों को जोड़ देंगे तो चार हजार आठ सौ नौ। यानी राष्ट्रपति के चुनाव में टोटल कितने लोग भाग लेते हैं तो चार हजार आठ सौ नौ लोग भाग लेते हैं। और इन चार हजार आठ सौ नौ लोगों ने जो भाग लिया, यानी जो एमएलए और एमपी ने भाग लिया, ये वोट डाला, इनके टोटल वोट की वैल्यू कितनी होती है तो वह वैल्यू होती है दस लाख छियासी हजार चार सौ इकतीस, दस लाख छियासी हजार चार सौ इकतीस ये टोटल वैल्यू। यानी राष्ट्रपति के चुनाव में अगर किसी का वोट बर्बाद ना हो, इन्ने उन्हें नहीं मारे, तो टोटल इतना ही वोट आता है। इसी को कहते हैं राष्ट्रपति का इलेक्टोरल कॉलेज। यानी वोट डालने वालों की संख्या ज्यादा नहीं है, सांसदों की संख्या सात सौ छिहत्तर।
और टोटल एमएलए की संख्या चार हजार तैंतीस यानी चार हजार आठ सौ नौ। बट इन चार हजार आठ सौ नौ की टोटल वैल्यू जो हो गई वो दस लाख छियासी हजार चार सौ इकतीस हो गई। अब आगे समझते हैं कि अब ये लोग अपना वोट डालते कैसे हैं, आनुपातिक पद्धति से कैसे डाला जाता है वोट। राष्ट्रपति के चुनाव अभी भी पर्ची पे होता है, ईवीएम मशीन पे पर्ची के सिस्टम से होता है, और यहाँ पर ए सिंगल वोट नहीं दिया जाता है। जैसे अगर किसी गांव में चार तीन गो मुखिया है, हम सोचेंगे इनको भी वोट दे दे, इनको भी वोट दे दे, इनको दे, तो किसी को वोट नहीं जाएगा, वोटे बोगस हो जाएगा। बट राष्ट्रपति के चुनाव में ऐसा नहीं होता है। राष्ट्रपति के चुनाव में प्रिफरेबल वोट दिया जाता है, समानुपातिक पद्धति होती है। समानुपातिक पद्धति, समानुपातिक मतलब हमें सबको वोट देना है, जो जो चुनाव में खड़ा है हमको सबको वोट देना है। लेकिन जिस वोट को हम लोग देते हैं वो तो सिंगल वोट होता है, सिंगल एक बार दीजिए बस किसी एक को, प्रोपोर्शनल वैल्यू नहीं दे सकते। जैसे हमारा मन किया कि तीन आदमी यहाँ चुनाव में खड़ा है, एक आदमी का नाम है राष्ट्रपति के चुनाव में ए, दूसरे का नाम है बी, तीसरे का नाम है सी, मान के चलिए। अब हम लोग को जो वोट देना है, यानी जो एमपी और एमएलए को वोट देना, आपको पता है इलेक्टोरल कॉलेज में कौन कौन वोट दे, इलेक्टोरल कॉलेज मतलब यार इन्हीं को इलेक्टोरल कॉलेज कहते हैं। तीन सौ चार हजार तैंतीस ये और सात सौ छिहत्तर ये, इन्हीं को मिला देते हैं तो इन्हीं को इलेक्टोरल कॉलेज कहते हैं। तो इन्हीं लोग को वोट डालना है, तो ये लोग ना सीक्वेंस में देते हैं, सबसे अच्छा कौन लगा, तो सपोज कीजिए किसी को सबसे अच्छा लगा ये, और दो नंबर पे कहा कि ना बी वाला हमको ठीक नहीं लगता, इसको हम पसंद नहीं करते, हम दो नंबर पे इनको रखेंगे, और तीन नंबर पे हम कहेंगे मजबूरी है कि सबको वोट देना ही है तो चल भैया तुमको हम सबसे लास्ट कर दिए। यानी हम अपनी वरीयता क्रम में राष्ट्रपति उम्मीदवार जितने भी खड़े हुए हैं, जैसे इस बार दो ही खड़े हुए थे, तो सपोज कीजिए तीन खड़े होते, तो हमको जितने लोग खड़े हैं सबको उनके वरीयता क्रम में वोट डालते जाना है। तो हमको सबसे अच्छा लगा, सपोज करिए किसी एक को सबसे अच्छा ये लगा लगा यहाँ पे, समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा। अब अगला इंसान आया वोट डालने, अगला को लगा कि नहीं हमको ये पसंद नहीं है, हम इसको दो नंबर पे डालेंगे, और हमको ये वाला ज्यादा पसंद है, ये वाला उम्मीदवार को हम एक डालेंगे, आई तो हमको पसंद है नहीं, हम इनको तीन डाल दिए। तो यहाँ दूसरा आदमी ने ऐसे वोट डाल दिया, वो भी प्रीफरेंस में देगा अपनी वरीयता क्रम के हिसाब से। अब अगला आदमी आएगा वोट डालने, क्योंकि टोटल सांसद सात सौ छिहत्तर हैं, टोटल विधायक आठ सौ तैंतीस हैं, आठ चार हजार तैंतीस हैं। तो अब अगला आदमी आएगा वोट डालने, वो कहता है कि नहीं हम सबसे ज्यादा पसंद करते हैं ए को, और दो नंबर पे पसंद करते हैं बी को, और तीन को तो हम एकदम लास्ट में देंगे। ये दे दिया यहाँ पर, ऐसे कर दिया यहाँ पर। फिर अगला इंसान आएगा वोट डालने, अगले इंसान को लगेगा कि नहीं हमको ये ठीक नहीं लग रहा, हम इसको एकदम यहाँ डाल देंगे, इसको हम एक नंबर पे रखेंगे, इसको दो नंबर पे हम वोट डालना चाहते हैं। इसी तरह करते करते नेक्स्ट आएगा तो वो इसको कर देगा कि भाई हम इसको तीन नंबर पे रखते हैं, इनको दो नंबर पे रखते हैं, इसको एक नंबर पे रखते हैं। अब इस तरह से करते करते हम चार हजार आठ सौ नौ का थोड़े ना करेंगे, हम यहाँ एग्जाम्पल में इतने लोगों से वोट डला दिए, एक दो तीन चार पांच आदमी से वोट डला दिए।
ऐसे ही कर करके टोटल वोट कितना जाता है, सात सौ छिहत्तर चार हजार तैंतीस, यानी चार हजार आठ सौ नौ वोट जाता है। तो हम पूरा यहाँ नहीं ना वोट डालते फिरेंगे यहाँ पर ताकि भर जाएगा, जगह भर जाएगा, हम बस इसे समझाए हैं। इस तरह से डाला जाता है वोट। अब हम देखते हैं कि किस तरह से प्रथम चरण की मतगणना और द्वितीय चरण की मतगणना होती है। ध्यान से समझिए, अब मतगणना कैसे होगी। जब मतगणना होगी यहाँ पर तो सबसे पहले प्रथम चरण की मतगणना होगी। प्रथम चरण की मतगणना, प्रथम चरण की मतगणना में क्या होता है कि हम लोग ये देखते हैं कि एक नंबर पर सबसे ज्यादा किसे पसंद किया गया है, यानी पहली वरीयता सबसे ज्यादा किसे पसंद किया गया। तो एक नंबर पर आप गिन के बताइए, <clears throat> हम तो यहाँ बस एग्जाम्पल के तौर पे पांच एक वोट लिए हैं, वैसे तो सबने वोट डाला रहा था। एक नंबर पे कितने लोगों ने सेलेक्ट किया है, ध्यान से देखिए। <clears throat> एक नंबर पर ए को एक दो, यानी दो लोगों ने इसे पहली प्राथमिकता दी है। और इनको देखिए एक और दो, इसको भी एक नंबर पर दो लोगों ने प्राथमिकता दे दी है और इनको केवल एक ही ने दिया है। अब बताइए कौन जीतेगा। देखिए सबसे ए को पहली वरीयता एक और एक, दो लोगों ने वरीयता दिया था, और बी को भी दो लोगों ने पहली वरीयता दे दिया था, और इनको तो पहली वरीयता एक ही आदमी दिया था, तो ये दोनों तो बराबर हो गए, ये तो एकदम क्या हो गए, खत्म हो गए। तो इनमें क्या होता है कि इनके वोट को इन दोनों में ट्रांसफर कर दिया जाता है। कहा जाता है कि तुम जाओ, अब हारिए गए हो तो घरे चल जाओ, तुम्हारे वोटों का कोई वैल्यू नहीं है। तो इसे कहते हैं सिंगल ट्रांसफरेबल, एकल संक्रमणीय। तो ये हो गया एकल संक्रमणीय गिनने का तरीका। और अनुपातिक पद्धति मतलब हो गया हम सबको उनके अनुपात में वोट डालेंगे। तो राष्ट्रपति का चुनाव एकल संक्रमणीय, यानी जो कम वोट पाया है उसका वोट बाकियों को दे दिया जाता है कि भाई तुम जाइए रहो तो हमेशा के लिए जाओ, और तुम जीत रहे हो तो अच्छा से जीतो। और अनुपातिक पद्धति का मतलब होता है कि अनुपात में वोट डालना है। समझ में आ गया कि नहीं? अब ये बताइए, पहली चरण की मतगणना में तो कोई जीता ही नहीं, दोनों बराबर हो गए। अब बताइए ए जीतेगा कि बी? तब यहां होता है द्वितीय चरण की मतगणना। द्वितीय चरण की जब मतगणना होगी तो हम लोग अब देखेंगे कि द्वितीय वरीयता किसको ज्यादा मिला है, क्योंकि प्रथम वरीयता में तो दोनों को बराबर बराबर मिला, द्वितीय वरीयता किसको ज्यादा मिला है। तो दो नंबर पर इनको एक आदमी ने पसंद किया है, दो नंबर पर एक आदमी ने यहां पर पसंद किया है, तो यहां लिखेंगे एक। और कोई इनको दो नंबर पर रखा है? नहीं, ये तो खत्म ही हो गए। इनको दो नंबर पे कितने लोगों ने रखा है? एक और दो, यानी इनको दो। इस हिसाब से विजेता हो गए दो नंबर, यानी बी वाला व्यक्ति विजेता हो गया। और यह बी जो विजेता हुआ है वो प्रथम चरण में नहीं हुआ है, वह द्वितीय चरण में हुआ है। तो जब कभी भी प्रथम चरण में वोट बराबर हो जाते हैं तब द्वितीय चरण की मतगणना आती है। यह नौबत आया था बीवी गिरी के समय। तो बीवी गिरी जो चुनाव जीते थे वो द्वितीय चरण की मतगणना में जीते थे। तो राष्ट्रपति का जो चुनाव होता है वो अप्रत्यक्ष होता है, हम लोग वोट नहीं डालते हैं, बल्कि हमारे द्वारा चुने गए एमपी और हमारे द्वारा चुने गए एमएलए वोट डालते हैं। तो राष्ट्रपति का चुनाव अप्रत्यक्ष रूप से एकल संक्रमणीय पद्धति द्वारा अनुपातिक प्रणाली में किया जाता है। तो इस प्रोसेस से राष्ट्रपति का चुनाव होता है। पंद्रहवें राष्ट्रपति के चुनाव में द्रौपदी मुर्मू जी को छह लाख छिहत्तर हजार आठ सौ तीन वोट मिले हैं और वहीं इनके जो प्रतिद्वंदी थे यशवंत सिन्हा जी, इनको तीन लाख अस्सी हजार एक सौ सतहत्तर वोट मिले हैं। यानी अगर परसेंटेज में बात करें तो चौंसठ परसेंट वोट मिले हैं द्रौपदी मुर्मू जी को और लगभग छत्तीस परसेंट वोट मिला है यशवंत सिन्हा जी को। इस प्रकार एक भारी अंतर से द्रौपदी मुर्मू जी चुनाव जीत गई। ये एक आदिवासी समाज से आती है और ये आदिवासियों के लिए शुरू से बहुत कुछ की है। ये एक बहुत ही मतलब लोअर फैमिली से आती थी, इनके समाज, इनकी फैमिली में यही पहली मतलब महिला थी जो आगे जाके हायर education की थी और ये काफ़ी दूर इन्हें स्कूल से जाना पड़ता था। कई बार ये अपने राजनीतिक करियर में आदिवासियों के लिए बहुत सारे आवाज़ों को उठाए हैं। ये रामनाथ कोविंद जी का जगह लेंगे, लेकिन किसी भी समाज का भला केवल एक व्यक्ति से नहीं हो सकता जब तक वो पूरा समाज नहीं पढ़ेगा। हमारे रामनाथ कोविंद जी दलित समाज से आते थे, पाँच साल राष्ट्रपति रहे, दलित समाज में बहुत ज़्यादा उत्थान देखने को नहीं मिला। वैसे ही हमारे आदिवासी समाज से आती हैं द्रौपदी मुर्मू जी, तो ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा परिवर्तन देखने को मिल जाएगा। जब तक कोई भी समाज खुद शिक्षित नहीं होगा तब तक कुछ नहीं हो सकता है। हर समाज को यह सोचना पड़ेगा कि किसी एक राष्ट्रपति या हालांकि राष्ट्रपति के पास बहुत पावर नहीं होता है, वो संविधान से बंधा होता है। ये क्लास जब हम Polity का क्लास ले रहे थे तो कंप्लीट पढ़ा दिए हैं राष्ट्रपति का टॉपिक, तो हम लगभग बारह क्लास लगते हैं राष्ट्रपति का टॉपिक को कंप्लीट समझाते हुए कि उसके क्षमादान शक्ति क्या है, राजनीतिक शक्तियां क्या है, कार्यपालिका शक्ति क्या है, विधायिका शक्ति, कानूनी शक्ति, सैन्य शक्तियां, ये सब क्या होती है। लेकिन राष्ट्रपति जो भी है वो एक बंधा हुआ है मंत्रिमंडल से कि राष्ट्रपति को जो काम डिसीजन लेना है वो मंत्रिमंडल के सलाह से ही लेगा। लेकिन हाँ ये है कि महिलाओं का सशक्तिकरण एक संकेत तो जाता है कि नहीं हम आपके साथ खड़े हैं, आप भी आगे बढ़िए। तो ये पूरे देश को सोचना चाहिए कि अगर आपको आगे बढ़ना है तो शिक्षा से आपको दूर नहीं जा सकते। तो पढ़ाई लिखाई बहुत ज़्यादा जरूरी है किसी भी समाज के लिए। और आप लोग के लिए जो भी बैचेस थे, अभी लाइन से बैचेज आ गए हैं। सुबह नौ बजे Geography, दस बजे वर्ल्ड मैप, दोनों को मिला के पढ़ना बेहद जरूरी है, क्योंकि आप लोग का बिना Geography और मैप छोड़ दीजिएगा तो एक बहुत बड़ा हिस्सा जीएस का छूट जाता है। तो अब ये बैच इनरोल है और शाम को पाँच बजे Chemistry है। तो ये तीन बैच एकदम आप लोग के लिए अवेलेबल है, एकदम ईजी प्राइस पे, दो सौ से तीन सौ प्राइस रहता है यहाँ पर। इससे कम प्राइस पे तो डाटा नहीं मिल पाता है। ये छः महीने पाँच महीने के कोर्स रहते हैं, इतने लंबे कोर्स को। तो इसको आप लोग Khan Sir official application से डाउनलोड कर लेंगे, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और ये क्लासेस को रेगुलर कर लेंगे। हम फिर बताते हैं कि ये क्लास को मतलब सीटेज लिमिटेड रहती हैं, इसलिए हम लोग डेडिकेटेड बता भी नहीं पाते हैं, क्योंकि क्लासेज बहुत लंबा लेना रहता है, डेली क्लासेज रहते हैं, इसलिए वीडियोस थोड़ा सा लेट हो गया था। बट इस बार बहुत लेट हो गया था, इतना लेट नहीं होगा, लेकिन कुछ क्लासेस ज़्यादा थे इस वजह से ज़्यादा लेट हो गया। I hope आप राष्ट्रपति के कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक को पढ़े होंगे। हालांकि Polity के क्लास में बहुत डिटेल से राष्ट्रपति का पूरा टोटल बारह घंटे का क्लास होता है। नहीं बताइए, बारह घंटे के चीज़ को हम लोग मतलब छोटे से क्लास में कितना समझा सकता है।
खैर अब हम लोग मिलेंगे Geography के क्लास में। इसमें geography, topography, astronomy, geology, geomorphology, climatology सारे चीज़ इसमें कवर कर दिए जाएंगे। वर्ल्ड मैप में थेमेटिकल, पॉलिटिकल और ग्लोब तीनों इसमें कवर हो जाएगा। और Chemistry में ऑर्गेनिक, इनऑर्गेनिक जितना मतलब आप पता है। अभी सामने रेलवे के एग्जाम्स हैं और जो भी अभी कमीशन वाले हैं उस सब में ये सारी चीज़ों को बहुत इंपॉर्टेंस है। I hope आप इसे समझे होंगे। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद।